तो बल्वीर जी, NPD एग नंबर इंट क्या रिट पड़ेगी? ये त्रेपन रूपे हजार पड़ेगी मतला मोटा मोटा पांच रूपे तीस पैसे का हजार? एफ वार ये यानि पहुचाने का समेट, बाड़े समेट? हाँ और अगर हम आरके की बात करें तो? अगर हम आरके की बात करेंट पांच रूपेगी कैसे हैं आप सब होप करता हूँ, आप सब बढ़िया होंगे और बढ़िया ही रहना दोस्तों कहीं दिनों से मेरे पास दिमांड आ रहे थी कि सर लोड बीरिंग श्रक्चर यानि वो श्रक्चर जिसमें हमारी छट का वेट इंटो के उपर आता है उसके अगोर्डिंग बताए कौन से इंट बैटर रहेगी और उसके अलावा फ्रेम श्रक्चर जिसमें कॉलम की उपर वेट आता है तो उसमें इंटों का इतना मेजर रोल नहीं होता ऐसे भी मैं आपको आज इंटों का डिफरेंट बताऊंगा इसके अलावा एक नमबर, दो नमबर और तीन नमबर ये तीनों टाइप की इंटे कैसे होती है ये सब दिखाने के लिए आज मैं डायरेट आपको इंट के बटे में लेके आया हूँ आज मैं यहाँ पे आपको लाए हूँ NBT के बटे पे ऐसे यहाँ पे अलग-अलग बहुत टाइप के बटे हैं जैसे RK है, NBT है, CK है बहुत से बटे हैं हर बटे पे नमबर एक, नमबर दो, नमबर तीन तीनों टाइप की इंटे बनती है ये हमारे बलवीर्टी है जो यह आप पर लगब लगब सभी से ही इंटे लेते हैं और यह market के एक तरीके से आप समझे लिए जैपूर के major supplier है जैपूर के आजपास के area गा अब मैं आपको सबसे major major सारी चीज़े बताता हूँ जैपूर के इंट लेने के लिए हमको किस किस चीज़ पर द्यान देना चाहिए और कैसे हम यह पता लगाएं इंट अच्छी है या नहीं है देखें यह है NBT की तीनों इंटे यह नंबर एक है यह नंबर दो है यह नंबर तीन है यह नंबर इंट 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 कम पकी है एक इंट बनने में सबसे important रोल किस चीज़ का होता है इंट कितनी अच्छी पकी है और मिटी कितनी अच्छी है अब आप यह भी सोच रहे होंगे कि जैपूर में जैपूर के आसपास में वें फांच रुपे शोप्य छे रुपे इसके आसपास के इंट की कि रेटे चलती है । लेकिन कोकता जाए यह नहीं हम और यहुंडे की आपäहिक हम यह वोजे होती है उसका मेंजर कहारण कया है देखि कहीं जगह पे न पता किस्जा माल जैने जो मिट्टी आती है, वो महर्माइगी आती है, और दुसरा मेजर कारण क्या है, जो इंटो को पकाने के लिए सबसे इंपोर्टन सीजी चाहिए, वो होती है धूड़ी, धूड़ी क्या होता है, सरसो का कच्चामाण, जिस जगह पे सरसो की पैदावार ज्यादा होगी, वहाँ दूड़ी के availability जादा होगी, दूड़ी सस्ती मिलेगी, तो सरसो सस्ती मिलेगी आपको, तो ऐसी जगवाँ पर इंटो की रेटे और सस्ती मिलेगी, जम्मू जाएं, कोलकता जाएं, साउथ में जाएं, तो वहाँ आपको इंटो की रेटे महेंगी मिलेगी, तो अब आ पानी पीने का टेस्ट कि एक इंट कितना पानी पी सकती है अब जैसे एक इंट है यह नंबर एक इंट है इसको आप पानी में डालेंगे तो यह 15 या 20% से ज्यादा वेट नहीं बढ़ना चाहिए सोचिए जैसे अगर ही एक किलो की इंट है इसको हमने 24 गंटे के लेक पानी की पालटी में बिगोया तो उसके बाद इसका वजन 15 एक किलो 150 ग्राम से लेके एक किलो 200 ग्राम तक जाना चाहिए अगर इससे जादा वेट जाएगा तो मतलब वो इंट अच्छी नहीं है वो अपिरियन्сы तैस्ट मतलब कीियें कैसी दिख तक एक करी नंबर कीए आलगभग आपको मरून से कलर की यह you अब इसके बाद तीसरा टेस्ट होता है शेप एंड साइज टेस्ट मतलब हम किसी भी बट्टे से इंट ले रहे हैं अगर हमने उनको और दिया है हमें 4000 चाहिए 5000 चाहिए 5000 चाहिए दस अजार चाहिए चाहिए उन इंट के बट्टे में लगबा लबग सारी इंटों का साइज सेम सा होना चाहिए ऐसा नहीं हो कुछ छोटी हो कुछ बड़ी हो कई बार ऐसा देखा गया है कि अलावा चौथा टेस्ट जो बहुत मेजर टेस्ट होता है जिसे बोलते हैं मेटलिक रिंगिंग टेस्ट यानि साउंड टेस्ट जब आप एक नंबर की दो इंटों को अब हम दूसरे नंबर की इंट पर आते हैं अब इसको में बजा रहा हूं तो इसमें तो कोई साउंड नहीं ऐसा ला रहा है मिट्टी बज़री है इससे में तो आप देखें इसमें कितने बड़े-बड़े सुराग दिख लें हैं तो यह इंट इसलिए सस्ती है अब इसका यह मतलब नहीं है कि यह इंटे यूस नहीं की जाती है देखिए हिंदुस्तान है कुछ भी बनता है तो हिंदुस्तान में हर तरीके की कस्टमर है सब लेना चाहते हैं जिसका बजट इस एक नंबर की इंट के लिए लाओ करेगा वह एक नंबर की लेगा जिसका बजट दो में इंट करिए गां दो नंबर इंट लेगा जिसका बजट तीन बहु करेगा वो थीन नमबर कि लेगा हिंदूस्तान में कुछ भी बना है तो बेगेगा तो सरी ही है अब देखे दोस्तों सेकंड टॉपिक की तरफ बात करते हैं जो कि है लोड बियरिंग स्ट्चर के लिए कौन सी इंट जाधा बैटर रहेगी लोड बियरिंग जैसे कि मैं आपको बता चुका हूँ जिस इंटों के ओपर छट का वजन आएगा और फ्रेम स्ट्चर क्या होता है जिसमें कॉलम की ओपर छट का वजन आता है तो उसमें थोड़ी हलकी इंटे पी चल जाती है अब देखे कौन सी लोड बियरिंग के लिए अच्छी रहेगी देखे यह जो नॉर्मल ब्रिक्स होती है इनकी साइज होती है नौ इंच बै चार बै तीन इंच लेकिन जो लोड बियरिंग स्ट्चर की इंटे होती है उनकी खास बात क्या होती है वह तियो नौ इंच बै साड़े चार इंच बै साड़े तीम अब मैं इन दोनों के एक दूसरे के ऊपर रखता हूं आप देखे यह कहीं न कहीं जो यह इंट है यह इंट ज थोड़ा वजन भी जाधा होता है यह साइज बड़े होने के कारण से ही जाधा अच्छा लोड ले पाती है अब देखी यह तो बता दिया मैंने आपको सारी इंटों का फरक अब हम बलवीर जी से रेट जानते हैं कि आज की रेट में जैपुर में कानोता में अगर बलवीर पांच रुपे तीस पैसे की एक इन पड़ेगी और अगर हम आरके की बात करें तो यह शह जार पड़ेगी अच्छा एफ और आपको कोई भी ऑर्डर करना है तो आप बलवीर जी को और कर सकते हैं बलवीर जी आपका नंबर क्या है 63-777-0-1-66-1-66-1-66 ठीक है बलवीर ज का नंबर आपको description में भी दिख रहा होगा और इस वीडियो में भी दिख रहा होगा अगर आपको इंटे चेहे तो बलवीर जी से रिक्वाइर कर सते हैं तो बलवीर जी अपने इंटों की खास बात क्या रहेगी इंटों की खास बात यह जितनी आप quantity मंगा होगे डाई जा दिखे से बिख जाएनए गरार क Racist Naval अफिकर शॉवार जाएगा वार्पी भीडियो तेक्रेक्राइब को देखने बात कर स्युछ झाल झाल